नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel online classes by SL Jat पर। विद्यार्थियों, आज क्लास में हम हल करेंगे गणित कक्षा तीन कार्यपुस्तिका में कार्यपत्रक तीन। विद्यार्थियों, इससे पिछली क्लास में हमने कार्यपत्रक दो को हल किया था। आज क्लास में हम कार्यपत्रक तीन हल करेंगे जो पेज नंबर तीन पर है। आइए शुरू करते हैं। कार्यपत्रक तीन, विद्यार्थी का नाम। यहाँ पर सभी विद्यार्थी अपना अपना नाम लिखेंगे। दिनांक, यहाँ पर सभी विद्यार्थी आज की दिनांक लिखेंगे। विद्यार्थियों, इस कार्यपत्रक तीन में अधिगम क्षेत्र है संख्या ज्ञान की समझ और इसमें अधिगम बिंदु हैं स्थानीय मान की समझ के आधार पर तीन अंकों तक की संख्याओं का निरूपण करना। चलिए विद्यार्थियों, शुरू करते हैं और हल करते हैं आज का कार्यपत्रक। विद्यार्थियों, पहला सवाल है, नीचे सारणी में दिए गए नोट व सिक्कों के मान के आधार पर रिक्त स्थानों की पूर्ति नौ सौ निन्यानवे तक कीजिए। विद्यार्थियों, आज क्लास में हम जो नीचे जो सारणी दे रखी है उसमें जो दिए गए नोट, ये जो नोट और सिक्के दे रखे हैं, जैसे ये सिक्के और ये नोट दे रखे हैं, इनके मान के आधार पर हमें रिक्त स्थानों की यहाँ पे पूर्ति करनी है और यहाँ पे कुल रुपए कितने हुए हैं वो लिखने हैं। सबसे पहले ये है रुपये एक का सिक्का, रुपये एक का सिक्का। ये है रुपये दस का नोट, ये है रुपये सौ का नोट, ये है रुपये पाँच सौ का नोट। रुपये एक का सिक्का, रुपये दस का नोट, रुपये सौ का नोट, रुपये पाँच सौ का नोट। इनके आधार पर हमें यहाँ पे रिक्त स्थानों में पूर्ति करनी है। क्रम संख्या, नोट व सिक्के, नोट व सिक्कों के मान को अलग अलग लिखना और कुल रुपये कितने हुए वो हमें यहाँ पे लिखने हैं। क्रम संख्या एक में हम देख रहे हैं यहाँ कुछ नोट और कुछ सिक्के दे रखे हैं, तो हम इनकी इनका मान जो है वो सबसे पहले हम अलग अलग लिखेंगे। सबसे पहले देखेंगे ये कितना है, सौ रुपये का एक नोट, यानी कितने रुपए हो गए, सौ रुपये। अब यहाँ देखिए दस रुपये के तीन सिक्के हैं, दस रुपये के नोट के कितने हैं, तीन नोट हैं, एक दो तीन, तो कितने हो गए तीस रुपये। दस दस रुपये के तीन नोट कितने हो गए, तीस रुपये। और यहाँ पे एक एक रुपये के दो सिक्के हैं, कितने रुपए हो गए, दो रुपये। सौ रुपये, दस बीस तीस रुपये, एक दो रुपये, यानी सौ प्लस तीस प्लस दो, सौ प्लस तीस प्लस दो। अब इनकी जोड़ करेंगे तो कितनी आ रही है? सौ तीस और दो बत्तीस, एक सौ बत्तीस रुपये। कुल रुपये कितने हो गए? एक सौ बत्तीस रुपये। हमें इसी के आधार पर अगले सवालों को भी इसी तरीके से हल करना है। क्रम संख्या दो। अब यहाँ देखिए, ये है पाँच सौ रुपये का नोट, ये है दस रुपये का नोट, ये है एक एक रुपये के सिक्के। अब बताओ पाँच सौ रुपये के कितने नोट हैं? यहाँ पाँच सौ रुपये का एक नोट है, तो कितने रुपये हो जाएंगे? पाँच सौ रुपये। कितने हो जाएंगे यहाँ पे? पाँच सौ रुपये, यानी पाँच सौ प्लस दस रुपये का एक नोट कितने रुपये हो गए? दस रुपये। एक एक रुपये के चार सिक्के कितने रुपये हो जाएंगे? चार रुपये। हम यहाँ लिखेंगे चार। देखिए पाँच सौ दस और ये चार, पाँच सौ प्लस दस प्लस चार। अब इन्हें जोड़ेंगे कितने हो जाएंगे? पाँच सौ दस और चार चौदह, पाँच सौ चौदह रुपये। कुल रुपये कितने हो जाएंगे यहाँ पर? पाँच सौ चौदह रुपये। हम यहाँ लिखेंगे पाँच सौ चौदह रुपये, पाँच सौ चौदह रुपये। पाँच सौ प्लस दस प्लस चार बराबर पाँच सौ चौदह रुपये। तो विद्यार्थियों, हमें इसी तरीके से अगले सवालों को भी हल करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विद्यार्थियों, क्रम संख्या तीन। अब यहाँ हम देखेंगे पाँच सौ रुपये के कितने नोट हैं? एक, और सौ रुपये के हैं तीन नोट। अब हम लिखेंगे पाँच सौ रुपये के कितने नोट हैं? एक नोट है, तो कितने हो जाएंगे? पाँच सौ। हम यहाँ लिखेंगे पाँच सौ प्लस सौ रुपये के कितने? एक, दो, तीन नोट। कितने हो जाएंगे? सौ रुपये के तीन नोट है तो तीन सौ रुपये। सौ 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 कितने हो जाएंगे? तीन सौ। सौ रुपये के कितने नोट हैं? तीन, तो कितने होंगे? तीन सौ। पाँच सौ प्लस तीन सौ और एक एक रुपये के सिक्के या दस रुपये के कुछ नहीं है तो यहाँ पे ज़ीरो। पाँच सौ प्लस तीन सौ प्लस ज़ीरो। अब हम इन्हें जोड़ेंगे, कुल रुपये कितने हो जाएंगे? पाँच सौ रुपये और तीन सौ रुपये कितने हो जाएंगे? पाँच सौ और तीन सौ आठ सौ रुपये कितने हो जाएंगे? आठ सौ रुपये। तो हम यहाँ लिखेंगे आठ सौ। कुल रुपये कितने हो जाएंगे? आठ सौ। पाँच सौ प्लस तीन सौ प्लस जीरो बराबर आठ सौ रुपये।
इसी प्रकार से विद्यार्थियों अगला सवाल हम हल करेंगे क्रम संख्या चार। अब यहाँ पे ये है पाँच सौ रुपये का एक नोट और एक एक रुपये के एक दो तीन चार पाँच सिक्के। पाँच सौ रुपये का एक नोट है और एक एक रुपये के पाँच सिक्के हैं। तो पाँच सौ रुपये का कितना एक नोट हम यहाँ लिखेंगे पाँच सौ, पाँच सौ प्लस दस रुपये के कुछ भी नहीं है यानी ज़ीरो, एक एक रुपये के एक दो तीन चार पाँच कितने हो जाएंगे पाँच रुपये प्लस पाँच, पाँच सौ प्लस जीरो प्लस पाँच कितने हो जाएंगे विद्यार्थियों पाँच सौ और पाँच कितने हो जाएंगे पाँच सौ पाँच। हम यह लिखेंगे पाँच सौ पाँच, पाँच सौ प्लस जीरो प्लस पाँच बराबर पाँच सौ पाँच रुपये। इसी प्रकार से अगला सवाल क्रम संख्या पाँच, यहाँ पे पाँच सौ रुपये का एक नोट है, बाकी सौ रुपये दस रुपये या एक रुपये के कुछ भी नहीं है। पाँच सौ रुपये का एक नोट है, कितने हो जाएंगे पाँच सौ रुपये, यहाँ हम लिखेंगे पाँच सौ प्लस जीरो प्लस जीरो, दूसरे कुछ भी नहीं है तो कितना हो गया शून्य शून्य, केवल पाँच सौ रुपये का एक नोट है तो पाँच सौ प्लस जीरो प्लस जीरो। अब यहाँ कितने हो जाएंगे कुल रुपये कितने होंगे पाँच सौ, हम यहाँ लिखेंगे पाँच सौ। तो इस प्रकार से ये हो गए पाँच सौ रुपये। तो विद्यार्थियों आज क्लास में हमने कार्यपत्रक तीन को हल किया, जिसमें हमने नोट व सिक्कों के मान के आधार पर हमने रिक्त स्थानों की पूर्ति की। विद्यार्थियों आप भी इस कार्यपत्रक को समझ करके हल कीजिए। आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। यदि आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए। आप अधिक से अधिक विद्यार्थियों मित्रों तक हमारे वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.